नमस्कार, recipe mantra में आप सबका स्वागत है। आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ बिहारी स्टाइल आलू के अचार की रेसिपी। आप इस रेसिपी को एक बार ट्राई करके देखिएगा, ये रेसिपी आपको बहुत पसंद आएगी। अगर आप अचार खाने के शौकीन हैं तो एक बार इस आलू के अचार को आप ज़रूर ट्राई करिएगा। तो चलते हैं आज की इस रेसिपी को बनाने के लिए।
सब्सक्राइब बटन दबा के मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक बटन दबा के मेरे वीडियोस को लाइक करें और हाँ, बेल आइकन ज़रूर दबाएँ ताकि आने वाले सभी लेटेस्ट वीडियो को आप सबसे पहले देख सकें।
आलू का अचार बनाने के लिए यहाँ पे सबसे पहले आपको चाहिए होगा उबले हुए आलू। आलू आपको लेना है यहाँ पे छोटे वाले, क्योंकि छोटे वाले आलू से ये अचार ज़्यादा टेस्टी बनता है। चाहे तो आप बड़े वाले आलू का इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन अचार का अगर आप एक अच्छा टेस्ट चाहते हैं तो आप छोटे वाले आलू का ही इस्तेमाल करें। आलू को यहाँ पे मैंने उबाल लिया है। आलू को उबालते समय ध्यान रखिएगा कि आलू आपका बहुत ज़्यादा उबला हुआ नहीं होना चाहिए, मतलब कि आलू आपका अच्छे से पक जाना चाहिए, लेकिन नरम नहीं होना चाहिए कि आप आलू को इस प्रकार से छुएं तो आलू आपका बिखर जाए। तो अब हम क्या करेंगे कि आलू को काट लेंगे। आलू को आप बीच से इस प्रकार से काट लें। अगर आलू थोड़ा बड़ा है तो आप आलू को चार हिस्सों में काटें, कि मतलब एक बार हमने ऐसे ऐसे काट लिया और दोबारा से हम एक बार और इसे ऐसे काट लेंगे। आलू को उबालते समय मैंने नमक डाल दिया था ताकि आलू जो है वो फीके फीके ना लगे। तो इस प्रकार से आलू को आप काट के तैयार कर लें। तो ये हमारे आलू कट के तैयार हो गए हैं। इसे रख देते हैं एक तरफ और चलते हैं अचार के लिए मसाला तैयार करने के लिए। मसाला को भुनने के लिए आप कोई पैन या कढ़ाई ले लें। अब आप इसमें डालें एक चम्मच धनिया। मसालों को भून के जब आप इस अचार को बनाएंगे ना तो स्वाद बहुत अच्छा आएगा। साथ ही साथ आप इसमें डालें एक चम्मच सौंफ, एक चम्मच सरसों के दाने, और ये पीले वाले सरसों हैं, चाहे तो आप काले वाले सरसों का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। एक चम्मच साबुत जीरा, तीन से चार सूखी लाल मिर्ची। अब हम इसे दो तीन मिनट भून लेंगे जब तक कि इसमें से भुनने की जो भीनी भीनी सी खुशबू होती है वो आना शुरू ना हो जाए। गैस का आंच मीडियम रखेंगे। बिहार में अक्सर इस अचार को शादी पार्टियों में ज़रूर बनाया जाता है और इस अचार को आप ज़्यादा दिन तक स्टोर करके नहीं रख सकते हैं। अगर आप इसे बाहर रख के खा रहे हैं तो आप इसे दो दिन तक ही खा सकते हैं बाहर रख के, और फ्रिज में रख के खाएंगे तो आप इसे एक हफ्ते तक रख के खा सकते हैं, क्योंकि ये अचार बहुत जल्दी ख़राब हो जाता है। आलू का अचार खाने में तो बहुत टेस्टी होता है, लेकिन आप इसे ज़्यादा दिन तक स्टोर नहीं कर सकते हैं। तो ये हमारे जो साबुत मसाले हैं वो भुन गए हैं और इसमें से भुनने की जो भीनी भीनी सी खुशबू आती है ना वो आना शुरू हो गया है। तो गैस बंद कर देंगे और इसे निकाल लेते हैं एक दूसरे बर्तन में। नहीं तो मसाले हमारे हल्के से ठंडे हो गए हैं, तो अब हम मिक्सी के जार में डाल के इसे पीस लेंगे। और इसे पीसते समय आपको बिल्कुल भी पानी का इस्तेमाल नहीं करना है, बिना पानी के इसे आपको पीसना है।
और ये देखिए, मसाला हमारा अच्छे से पिस गया है और मसाले को पीसने के बाद इसमें से बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। तो मसाले को हम रख देते हैं एक तरफ और चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस के लिए। कटे हुए आलू को आप किसी बड़े बर्तन में डाल लीजिए ताकि सभी चीज़ों को आप आसानी से मिक्स कर पाएँ। अब आप इसमें डालें एक चौथाई चम्मच मंगरेल, जिसे कलौंजी भी बोलते हैं। आधा चम्मच आपको इसमें डालना है अजवाइन और जो हमने मसाला पीस के रखा था उसे डाल देंगे। एक चम्मच नमक डाल देंगे, या नमक आप अपने स्वाद के अनुसार भी इसमें डाल सकते हैं। एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर। अब आपको इसमें डालना है सरसों का तेल, जो हमारे अचार की जान होता है और अचार का टेस्ट बढ़ा देता है। तो यहाँ पे लगभग आप दो बड़े चम्मच सरसों का तेल डालें। मिक्स कर लेते हैं इसे। अगर आप भी बिहार से हैं तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपके यहाँ इस अचार को कैसे बनाया जाता है। अब मैं डाल रही हूँ इसमें एक सीक्रेट इंग्रेडिएंट, वो है आम के अचार का मसाला। जी हाँ, इससे हमारे अचार का टेस्ट काफ़ी बढ़ जाता है। और अगर आपके पास आम के अचार का मसाला नहीं है तो इसकी जगह आप अमचूर पाउडर का इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन अगर आप इस मसाले को डाल के इस अचार को बनाएंगे ना तो आपका जो अचार का स्वाद है वो बहुत अच्छा मिलेगा, एकदम बिल्कुल गांव वाले अचार का टेस्ट मिलेगा आपको। अगर आज की इस रेसिपी को बनाते समय आपको कोई भी समस्या आए तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। और ये जो मसाला है वो आलू के ऊपर अच्छे से कोट हो गया है, तो अब आप इसे एक घंटे के लिए धूप में रख दें। और बातों ही बातों में ये लीजिए, हमारे आलू का जो अचार है वो बन के तैयार हो गया है। आप भी इस रेसिपी को एक बार ट्राई कीजिएगा। रेसिपी पसंद आए तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आपका बहुत बहुत धन्यवाद अपना कीमती समय मुझे देने के लिए। तो आप भी इस अचार को बनाएं और इसका आनंद अपने परिवार के साथ उठाएं। मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ recipe mantra में। तब तक के लिए बाय बाय।